मनीष का कंधा बार बार उतरता था और इनकी लेटार्जेट सर्जरी जयपुर में Dr Naveen Sharma ने की है। आप देख सकते हैं इनकी सर्जरी को चार महीने हो चुके हैं और अब ये कुछ एक्सरसाइज शो कर रहे हैं जो आपको करनी होती है जब लेटार्जेट सर्जरी को चार महीने हो जाते हैं, जिसमें आपको दूसरे हाथ को सपोर्ट करके उठाना है। इसमें देखने वाली बात यह है कि आप देख सकते हैं इनकी रेंज ऑलमोस्ट कंप्लीट है। काफ़ी सारे लोग शोल्डर सर्जरी कराते हैं तो उनके कंधा उठना ही बंद हो जाता है या जाम हो जाता है, लेकिन लेटार्जेट सर्जरी जो Dr Naveen Sharma ने जयपुर में की है, आप देख सकते हैं कि रेंज की कोई दिक्कत नहीं है, फ्रीली अपना हाथ आराम से ऊपर उठा सकते हैं। मनीष जी के काफ़ी बार कंधा उतर गया था और ये बॉलिंग नहीं कर सकते थे, थ्रो नहीं कर सकते थे, लेकिन आज ये अपनी सारी एक्टिविटीज़ इंडिपेंडेंटली कर पाते हैं। इनको अभी रिहेबिलिटेशन प्रोटोकॉल चल रही है और कुछ ही दिनों में ये दोबारा से क्रिकेट भी खेल पाएंगे, जो इनका सपना था कि ये क्रिकेट खेल पाएँ, भागा दौड़ी कर पाएँ, स्पोर्ट्स कर पाएँ। तो जो टेंशन थी इनकी कि कंधा बार बार उतर जाता था, कभी-कभी सोते सोते उतर जाता था या कोई दिक्कत होती थी तो कंधा उतरता था, कंधा उतर गया था, वो सब प्रॉब्लम इनकी सॉल्व हो गई है। अब इनका कंधा नहीं उतरता है। आप देख सकते हैं हाथ ऊंचा जा रहा है आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। हर तरह की एक्सरसाइज ये आराम से कर सकते हैं। इनको किसी किस्म की कोई दिक्कत भी नहीं हो रही है। सब तरह की एक्सरसाइज करने में इनके काफ़ी कॉन्फिडेंटली ये आराम से एक्सरसाइज कर पा रहे हैं। लेटार्जेट सर्जरी दोस्तों एक बहुत ही सफल सर्जरी है। कंधे की काफ़ी सारे लोग पुट्टी प्लेट सर्जरी करवा लेते हैं, जिसमें कंधे को बहुत बड़ा चीरा लगा दिया जाता है और उसमें कंधे के मूवमेंट भी चले जाते हैं। तो कभी भी आप पुट्टी प्लेट सर्जरी के लिए नहीं जाइए, हमेशा आप लेटार्जेट सर्जरी कराइए। नीचे लिखे गए नंबरों पर भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आप डॉक्टर की राय लेना चाहते हैं तो ये नंबर जो आपको दिख रहे हैं उस पर आप व्हाट्सएप द्वारा कांटेक्ट कर सकते हैं। कॉल की जगह आप व्हाट्सएप मैसेज करेंगे तो आपको जो रिप्लाई है वो जल्दी आ जाएगा। हमें आप हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, क्योंकि कंधे के उतरने का जो हमारा हॉस्पिटल है वो one of the best centre है इंडिया का, जहाँ पर बहुत ही किफ़ायती दरों में आप ये इलाज करा सकते हैं और इसमें आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होती है। Thank you दोस्तों।